कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं हुआ क्या है यहाँ पर, what has happened. तो जैसा कि आपको याद होगा, मैंने एक दो वीडियोस ऑलरेडी बनाए थे। एक तो मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया था जहां पर आपको बताया था रिसेंट जो आईएमएफ की रिपोर्ट आई है, जिसको कहा जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, ये साल में दो बार रिलीज किया जाता है। तो जो अक्टूबर महीने वाला रिलीज था, इसके ऊपर ऑलरेडी हमने चर्चा किया हुआ है और इसी में यह भी बताया गया था कि जो बांग्लादेश है वो इसी साल यहां पर भारत को टेक ओवर कर लेगा in terms of per capita GDP. ध्यान रखना, जो बांग्लादेश वाला भी है वो पर कैपिटा जीडीपी के टर्म्स में है, ठीक है। तो यहां पर यह भी बताया गया था कि भारत का जो कॉन्ट्रैक्शन है इस साल वो माइनस टेन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास होने वाला है। अगले साल ये करीब एट पॉइंट एट परसेंट का पॉजिटिव ग्रोथ रहेगा। चलिए हम उसमें नहीं जाएंगे, लेकिन यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज ये बताई गई कि जो चाइना की इकोनॉमी है उसका साइज बताया गया, मतलब कि चाइना के अंदर जो 2020 में कितने वैल्यू के गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होंगे, इसी को हम जीडीपी कहते हैं कि जितना वैल्यू का गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस होगा, तो इसकी वैल्यू बताई जा रही है 24 ट्रिलियन। जी हाँ, 24 ट्रिलियन। लेकिन वही यूएस की इकोनॉमी के अंदर जो value of goods and services बताया जा रहा है वो कहा जा रहा है 20.8 ट्रिलियन डॉलर, ठीक है। तो इसका मतलब आप डायरेक्टली देख सकते हो कि जो चाइना है वो अमेरिका से काफी आगे निकल चुका है, लेकिन ये निकला है in terms of PPP, that is purchasing power parity. इसके ऊपर तो मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है, करीब 15 मिनट का वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो डेफिनेटली देखिएगा। लेकिन शॉर्ट में मैं यहां पर आपको बता देता हूं कि बेसिकली डिफरेंस क्या होता है नॉमिनल जीडीपी और जीडीपी इन पीपीपी में। तो देखिए, ये बेसिकली आपका कि कोई भी जीडीपी फाइंड आउट करने का तरीका होता है। जैसे कि सपोज मैं कहता हूं कि हम भारत का एग्जांपल लेते हैं। भारत में अगर हमें फाइंड आउट करना है कि भारत की जीडीपी कितनी है, तो सपोज यहां पर ज्यादातर आप सुनते होंगे कि थ्री ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी है हमारी, ठीक है। अगर हम इसको रुपी टर्म में करें तो ये करीब बनता है 210 लाख करोड़ के आसपास, राइट। तो दोनों लगभग सेम बात होता है। कभी हम कहते हैं 200 लाख करोड़ की जीडीपी है, कभी हम कहते हैं डॉलर टर्म में थ्री ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी है। तो इसका सिंपल अर्थ क्या हुआ, ये बेसिकली क्या होता है कि जो अभी प्रेजेंट का मार्केट एक्सचेंज रेट चल रहा है, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं कि one dollar, one dollar equals to मैं कहता हूं सपोज सेवेंटी रुपीज के आसपास चल रहा है, ऑल्दो ये सेवेंटी थ्री, सेवेंटी फोर है, लेकिन हम सरल तरीका करने के लिए इसको मान के चलते हैं सत्तर रुपए है। तो यहां पर अगर मैं कहता हूं कि हमने इस साल हम हमारे देश के अंदर 210 लाख करोड़ का यहां पर प्रोडक्शन हुआ है गुड्स एंड सर्विसेज का, ठीक है। तो ये तो रुपए टर्म में हो गया। सबसे पहले जब हम निकालेंगे अपने देश के अंदर जीडीपी कितनी है, वो तो रुपए के टर्म में निकालेंगे ना। लेकिन क्या होता है कि हमें इंटरनेशनल कंपैरिजन करना होता है, तो इसलिए क्या होता है कि हर एक इकोनॉमी जो होती है, हर एक देश होता है, उसको डॉलर के टर्म में कन्वर्ट कर देता है। फॉर एग्जाम्पल हम अपना रुपए का इसको डॉलर के टर्म में कन्वर्ट करेंगे तो हम कौन सी वैल्यू लेंगे, बेसिकली हम मार्केट जो एक्सचेंज रेट चल रहा है इस समय one dollar equals to seventy rupees, ये हम करते हैं। और आप इसको 210 लाख करोड़ को जब कन्वर्ट करोगे डॉलर के टर्म में तो ये बन जाएगा आपका थ्री ट्रिलियन डॉलर। और इसीलिए कहा जाता है कि थ्री ट्रिलियन डॉलर या फिर 210 लाख करोड़। तो ये जो वैल्यू आई ना थ्री ट्रिलियन डॉलर, ये हो गया आपका नॉमिनल जीडीपी। लेकिन क्या होता है कि नॉमिनल जीडीपी में कुछ प्रॉब्लम है। यहां पर एक्चुअल में जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है अलग-अलग देशों के अंदर वो हम फाइंड आउट नहीं कर पाते हैं। अब जब मैं कहता हूं कॉस्ट ऑफ लिविंग, वो थोड़ा सा अलग पूरा मुद्दा हो जाता है और उसी को जब हम काउंट कर देते हैं तो हम उसको कहते हैं जीडीपी इन पीपीपी। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताता हूं, जैसे कि अगर आप यूएस में वन कप ऑफ कॉफी चाहिए अगर आपको, तो मैं कहता हूं सपोज ये आपको वन डॉलर में मिल जाएगा, ठीक है, वन डॉलर में आपको वन कप ऑफ कॉफी मिल जाएगी। लेकिन भारत के अंदर अगर आप कॉफी पीना है तो मैं कहता हूं सपोज दस रुपए में मिल जाएगी। I am sure कि दस रुपए में तो कॉफी मिल ही जाती है, तो दस रुपए में भारत में कॉफी मिलेगी, यूएस के अंदर वन डॉलर में मिलेगी। लेकिन इस समय एक्सचेंज रेट कितना है, सेवेंटी रुपीज है, one dollar equals to seventy rupees है। तो कहने का यह मतलब है कि आप यूएस के अंदर वन डॉलर खर्च कर रहे हो एक कप कॉफी के लिए, लेकिन उसी कप ऑफ कॉफी के लिए भारत के अंदर क्या आपको वन डॉलर खर्च करने की जरूरत है? नहीं, आप वन डॉलर में तो भारत के अंदर सेवन कप ऑफ कॉफी ले सकते हो, क्योंकि यहां पर एक कप ऑफ कॉफी का दाम है दस रुपए। तो इसलिए क्या होता है कि नॉमिनल जीडीपी में हम इस चीज को फाइंड आउट नहीं कर पा रहे हैं। इसीलिए ये जो आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, कहने का मतलब है अगर आपके पास वन डॉलर है तो आप अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जी सकते हो भारत के अंदर, क्योंकि यहां पर वैल्यू कम है, प्राइस कम है उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की। और यूएस के अंदर अगर आपके पास सेम वन डॉलर है तो आपको एक ही कप ऑफ कॉफी मिलेगा। मतलब कि भारत के अंदर अगर आप रह रहे हो तो आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और ज्यादा बेटर हो जाता है। तो इस चीज को एडजस्ट करने के लिए बेसिकली हम यूज करते हैं परचेजिंग पावर पैरिटी। अब देखो, अब इसको फाइंड आउट कैसे करते हैं। नॉमिनल जीडीपी वाला तो मैंने आपको अभी जस्ट बताया, ये तो आपको समझ में आ गया था कि 210 लाख करोड़ है, इसको हम मार्केट एक्सचेंज पर जब काउंट करते हैं, कन्वर्ट करते हैं, तो ये आपका नॉमिनल जीडीपी निकल जाता है। लेकिन पीपीपी वाले में बेसिकली क्या करेंगे, मैंने अभी आपको जस्ट एग्जांपल बताया था कि आपको सेम कप ऑफ कॉफी यहां पर भारत में कितने में मिलेगी, दस रुपए में। तो यहां पर जो एक्सचेंज रेट हम काउंट करते हैं दोस्तों पीपीपी के टर्म्स में, वो हम करेंगे one dollar equals to ten rupees, ना कि सत्तर रुपए, क्योंकि सत्तर रुपए वाले में तो हम नॉमिनल जीडीपी काउंट कर रहे थे, लेकिन पीपीपी के एक्सचेंज रेट के समय हम वन डॉलर इक्वल्स टू क्या लेंगे, टेन रुपीज लेंगे। तो यहां पर क्या होगा, मैंने आपको बताया 210 लाख करोड़ की हमारी जीडीपी है, 210 लाख करोड़ की जीडीपी है। अब आप इसको ये वाले एक्सचेंज रेट से कन्वर्ट करो, अब ये एक्सचेंज रेट से कन्वर्ट करोगे तो आपका हमारे देश का जो जीडीपी है वो कितना निकल कर आएगा, ये आएगा 21 ट्रिलियन डॉलर। अब आपका जीडीपी जो है 3 ट्रिलियन डॉलर नहीं आएगा, ये आएगा 21 ट्रिलियन डॉलर। क्यों? क्योंकि हमने यहां पर क्या किया है, जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसको एडजस्ट कर दिया है यहां पर, और वन डॉलर इक्वल्स टू हम ले रहे हैं दस रुपए, ना कि सत्तर रुपए। तो यही बेसिक डिफरेंस होता है। तो अक्सर आप देखोगे जब भी हम पीपीपी के एक्सचेंज रेट के टर्म्स में बात करते हैं अपने जीडीपी की, तो हमारी वैल्यू हमेशा ज्यादा आती है। अब मैं आपको दो तीन यहां पर टेबल दिखाना चाहता हूं। मुझे याद है जब मैं इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बना रहा था कि what is the difference between GDP nominal और पीपीपी, आप सर्च करना आपको मिल जाएगा काफी आसानी से। जीडीपी स्टडी आईक्यू सर्च करोगे तो आपको वहीं पर मेरे वीडियो मिल जाएंगे। तो यहां पर क्या है कि 2019 का वैल्यू आप देखो, ये बेसिकली आपका बता रहा है जीडीपी इन पीपीपी मैंने आपको क्या बताया था? पीपीपी के टर्म्स में हमारी वैल्यू ज़्यादा आती है जीडीपी की। अब आप यहाँ पर देख सकते हो, भारत तीसरे नंबर पर आता है पूरे विश्व में, अगर हम पीपीपी एक्सचेंज रेट में बात करें, और ये हमारी निकल कर आती है 11 ट्रिलियन डॉलर। और आप देख सकते हो ऑलरेडी 2019 के समय चाइना का जो पीपीपी के टर्म्स में जीडीपी था, वो करीब 27 लाख करोड़ के आसपास 27 ट्रिलियन डॉलर के आसपास है ये, ठीक है? आप देख सकते हो 27 ट्रिलियन डॉलर और यूएस का आप देखो 21 ट्रिलियन तो ऑलरेडी ये निकल चुका है। 2015-16 के बाद से ऑलरेडी चाइना ने ये टेक ओवर कर चुका है। ये राइट साइड में जो आप देख रहे हो, ये वर्ल्ड बैंक का आंकड़ा है। अब जो लेटेस्ट अगर आप आंकड़ा यहाँ पर विकीपीडिया कहीं पर भी सर्च करोगे तो आपको ये लेटेस्ट आंकड़ा दिखेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो चाइना का जो आपका जीडीपी की वैल्यू बता रहा है, ध्यान रखना अभी भी हम पीपीपी की बात कर रहे हैं, यहाँ पर 24 ट्रिलियन डॉलर है और यूएस का है 20 ट्रिलियन डॉलर। इस बार आपको पता ही है घटने वाला है यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन, इसलिए यहाँ पर यूएस का कम हो गया है। तो यहाँ पर क्या है बेसिक, और भारत का भी आप देख सकते हो 8 ट्रिलियन डॉलर यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। तो ये बेसिकली यहाँ पर क्या हुआ है कि पीपीपी के टर्म्स में ऑलरेडी चाइना चाइना टेक ओवर कर चुका था, ये कोई नई बात नहीं है। I don't know, आप में से बहुत लोग कह रहे थे कि नहीं सर ये रिसेंटली टेक ओवर हुआ, ऐसा कुछ नहीं है। देखो ये मैंने पिछले साल ही वीडियो बनाया था और इसका मैंने स्क्रीनशॉट लिया हुआ था। ये उस समय भी ऐसा ही था कि चाइना पीपी के टर्म्स में ज्यादा था, लेकिन नॉमिनल टर्म्स में, मतलब कि जब हम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो मैंने आपको जस्ट अभी एक्सप्लेन किया, अगर आप उसको हटा दो, जो नॉमिनल एक्सचेंज रेट होता है, जो करंट में एक्सचेंज रेट चल रहा है, उस तरह से कन्वर्ट करोगे तो यूएस सबसे बड़ा इकोनॉमी, और आप देख सकते हो यहां पर यह है करीब 20 ट्रिलियन डॉलर। और ध्यान रखना यूएस का तो हम कन्वर्ट तो करेंगे नहीं क्योंकि डॉलर के टर्म में ही बात कर रहे हैं, तो यूएस का अगर आप पीपीपी के टर्म्स में बात करो या फिर नॉमिनल के टर्म्स में बात करो, बात तो सेम ही होगा। तो यहां पर आप देख सकते हो यूएस का आपको वैल्यू सेम मिलेगा, 20 ट्रिलियन डॉलर ही है। लेकिन चाइना का देखो अचानक से गिर जाता है, ये बन जाता है 15 ट्रिलियन डॉलर, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जो एक्सचेंज रेट है इस समय वो कितना है, वो one yuan one dollar equals to कितना, I think seven या एट युआन के आसपास है, ठीक है। तो इस तरह से जब हम कन्वर्ट करते हैं तो चाइना कम हो जाता है नॉमिनल के टर्म्स में। तो I hope कि यहां पर तो आपको क्लैरिटी मिल गई होगी। इनफैक्ट यहां पर जो एक बेटर तरीका होता है किसी भी देश को नापने का, वो होता है पर कैपिटा जीडीपी। मैं हमेशा कहता हूं पर कैपिटा जीडीपी एक ज्यादा बेहतर तरीका है किसी भी देश के इकोनॉमी को देखने का। तो यहां पर अगर आप देखोगे तो जब आप पर कैपिटा के टर्म्स में देखते हो तो चाइना की जीडीपी बहुत तेजी से नीचे आ जाती है because of its massive population. और यहां पर आप देख सकते हो कि चाइना ने ऑल्दो इंप्रूव किया है पिछले कई सालों से और इजिप्ट वगैरह देशों से वो आगे निकल गया है, लेकिन अभी भी कई सारे बड़े देश हैं जैसे कि ब्राजील है, ईरान, थाईलैंड, मैक्सिको, वो उस तरह के मिडिल इकोनॉमी के अंदर ही आता है। ये आप कंपैरिजन भी यहां पर देख सकते हो, लेफ्ट वाला ये चाइना का दिखा रहा है, राइट साइड में ये यूएस का दिखा रहा है। अगर आप जीडीपी पर कैपिटा के टर्म्स में देखेंगे तो एक होता है नॉमिनल पर कैपिटा और पीपीपी वाला कैपिटा, ठीक है। तो दोनों को आपको पॉपुलेशन से डिवाइड कर देना है अपने जीडीपी का। तो नॉमिनल के टर्म्स में आप देखो दस डॉलर के आसपास है और पीपीपी के टर्म्स में सत्रह हज़ार डॉलर। और मैंने आपको बताया था कि यूएस के लिए तो दोनों सेम ही होगा क्योंकि हम डॉलर में चेंज कर रहे हैं। तो यहाँ पर अब आप देखो कि यूएस का जो पर कैपिटा जीडीपी है ये 63,000 डॉलर के आसपास है और यहाँ पर आप देख सकते हो ये है 10,000 डॉलर के आसपास। मतलब कि अभी भी चाइना काफी ज्यादा पीछे है। ये पर कैपिटा जीडीपी ज्यादा बेहतर होता है और इसमें आप रैंकिंग भी देख सकते हो कि 65, 69th number पर आता है चाइना का पर कैपिटा के टर्म्स में, लेकिन यूएस का आता है सेवेंथ नंबर, टेंथ नंबर के टर्म्स में। तो I hope दोस्तों यहाँ तक चीजें आपको एकदम क्लियर हो गई होंगी। अब आपके मन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि लेटेस्ट यहाँ पर क्रॉस किया, ऐसा नहीं है। चाइना ऑलरेडी टेक ओवर कर चुका था पीपीपी के टर्म्स में अगर हम जीडीपी की बात करें, लेकिन नॉमिनल और पर कैपिटा में अभी भी यूएस जो है वो कहीं ज़्यादा आगे है चाइना से। तो जाने से पहले मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जीडीपी के ऊपर ही ये क्वेश्चन है। यहाँ पर रियल, नॉमिनल और ये जो जीडीपी डिफ्लेटर होता है, अगर आप इसको कर लोगे तो काफ़ी आसानी से आपका ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो।